दंतेवाड़ा में उपचुनाओ के लिए वोटिंग जारी है इस सीट से कॉंग्रिस से देवती कर्मा और बीजिपी से ओजस्वी मंडावी चुनावी मैदान में है लोकसबा चुनाओ के वक्ट चुनाओ प्रचार के दोरान दंतेवाड़ा विधायक भीमा मंडावी की नकसलियों ने ब्लास्ट कर हत्या कर दी थी जिसके बाद योप चुनाओ कराय जा रहा है यहां से बीज़िपी ने ततकालीन विधायक भीमा मंडावी की पत्नी ओजस्वी मंडावी को अपना उमिद्वार बनाया है तो वही कॉंग्रिस की तरफ से बस्तर के कदावर रहे नेता महेंद्र कर्मा जिनकी नकसलियों ने 2013 में जीरम घाटी में हत्या कर दी थी उनकी पत्नी देवती कर्मा को कॉंग्रिस ने अपनी पार्टी से चुनावी मैदान में उतारा है 273 पोलिंग बूथो पर कड़ी सुरक्षा वैवस्ता के बीच वोटिंग कराई जा रही है सनवेदर्शील 28 पोलिंग बूथो को शिफ्ट किया गया है पता दे कि 65 से दिक बटालियन के लगभग 10 से 12,000 जवानों को तैनाद किया गया है दंतेवाड़ा विधान सबा में कुल 1,88,624 मत्दाता है इन में से पुरुष मत्दाताओं की संख्यार 89,784 है वही महिला मत्दाता 98,876 है वही इंद्रावती नदी पार के सारे पोलिंग भूथ को मुंचार और चिंदनार में शिफ्ट किया गया है इंद्रावती नदी के 3 घाटों में लगभग 10 से ज़ादा मोटर वोट और होम गार्ड गोता खोरों की विवस्ता की गई है जिससे गरामीर मोटर वोट के साहरे नदी पार कर वोट दिने मुंचार और चिंदनार आ सके बता दे कि इंद्रावती नदी पार का इलाका माउवादियों का घड है झाल